हाँ जी बच्चों, तो आरएक्स और एआरएक्स का वर्गीकरण हम लोग समझते हैं। इस वर्गीकरण का सबसे पहला आधार होता है हेलोजन की संख्या के आधार पे। अगर एक हेलोजन है तो मोनो Haloalkane या मोनो Haloarene, दो हेलोजन है तो हम कहते हैं इसको डाई Haloalkane, डाई Haloarene. दोनों हेलोजन जस्ट पास पास वाले कार्बन पे लाइक दिस, तो विसिनल डाईहेलाइड। दोनों हेलोजन एक ही कार्बन पे है तो जेमिनल डाईहेलाइड। संकरण के आधार पर वर्गीकरण किया जाता है। हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है, अगर वो sp3 संकरित है और आगे एक कार्बन से कनेक्टेड है 1 डिग्री, आगे दो से कनेक्टेड है 2 डिग्री, आगे तीन से कनेक्टेड है 3 डिग्री। इसके बाद आता है हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो sp3 हो और उसके ठीक बाद में डबल बॉन्ड हो अलाइलिक। हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो sp3 हो, उसके ठीक बाद बेंजीन हो बेंजाइलिक। और इस प्रकार अगर हेलोजन डायरेक्ट जुड़ जाए डबल बॉन्ड से sp2 से तो उसे कहते हैं विनाइलिक, और हेलोजन अगर डायरेक्ट जुड़ जाए बेंजीन से तो उसको बोलते हैं अराइल। और लास्ट में आता है sp संकरण वाले कार्बन के साथ हेलोजन का जुड़ाव।